आपके लिए लाया हूँ दैनिक राशी फल 13 जून 2022 का कैसा रहने वाला है आप लोगों का दिन सबसे पहले मेश राशी का राशी फल एरिज सायन मेश राशी जोखिम भरा कारी बिलकुल न करें चोट चपेट से बचें अजनबी पे भरोशा करेंगे तो धोखा मिलेगा जो निस्चित और सही कारी है उसी वो करना है अलिस्चिता के पेशे बिलकुल न चाहे जोखिम्भरा कारी से बचे विबेक जागरित करके चलना है आज के दिन आपको क्रोध और हट बिल्कुल नहीं करना है जो सही कारी है उसी उकरना है मेहनत अधिक करेंगे तो लाब को प्राप्त कर सकते हैं ओम कुम कुजाय नमह इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करना हनुमान जी का भक्ति करना और हनुमान चलिशा का पाठ करना कल्यान कारी होगा तौरस सैन बिस राशी आपके लिए दिन सुभ है आप मेहनत करके आज बहुत सारे कारियों को पूरा कर सकते हैं ब्यापारियों के लिए ब्यापारियों में उत्तम लाप प्राप्त करने का योग है और दूर देश के यात्रा की संभावना भी रहेगी जिवन साथी का पुर्ण सुख सहयोग प्राप्त होगा और मन प्रसंद रहेगा आज आपको जो भी कारी करने है उसको करें दिन आपका शुब है ओम शुम शुक्राय नमह इस मन्तर का अधिक से अधिक जाप करना सफेद रंग के बस्तुओं का दान करना दुर्गा जी की भक्ति भाव के साथ पुजन करना और दुर्गा का बच्का पाठ करना विशेश कल्यान कारी होगा जेमिनी सैंड मिथुन रासी धनधान की बृद्धी होगी कुटुंब परिवार का सहयोग प्राप्त होगा शत्रों के उपर बिजय की प्राप्ती होगी मेहनत करके आज बहुत सारे कारियों को पूरा कर सकते हैं आगे बिचार के लिए सुभी योजना भी बनाएंगे सिहत का थोड़ा ध्यान रखें और मेहनत अधिक करें ओम बुंग बुधाय नमह इस मंतर का अधिक सधिक जाप करना हरेडं के बस्तूओं का दान करना गनपती जी भगवान का भक्ति भाव के साथ पूजन करना स्री गने सतर विशेश का पाठ करना विशेश का लियान कारी होगा कैंसर सैन करकरासी आज संतान के लिए दिन सुभ है सिख्षा के लिए दिन सुभ है प्रेम के लिए दिन सुब है, कारियों में सफलता का योग है, अच्छी संगती भी मिलेगी, इसलिए जो भी काय करना है उसको करें, दिन आपका शुब है, मन प्रसन रहेगा और सफलता को प्राप्त करेंगे, ओम, चंद चंदराय नमह इसमंत्र का अधिक सधिक जाप करना, स कोगों से वारतालाप में मधुर्बानी का प्रियोग करें, जबी आप उलजेंगे तो परेशानी बढ़ेगी, क्योंकि दिन आपका बारी है, जल्दवाजी न करें, क्रोध न करें, विबेक जागरित करके चलें, सफलता के लिए आपको आज बहुत धैर रखना होगा, और आधित तिरिदैस्तोत्र का पार्ठ करना विशेश का लियान कारी होगा, वर्गो सैन कर्णियारासी, आज देख रहा हूँ, आप महलत करके बहुत सारे कारियों को पूरा कर सकते हैं, लोगों में आपका काफी अच्छा प्रभाव रहेगा, भायबंधों का सहयोग भी प्र प्राप्त हो सकते हैं, दिन आपका शुब है, ओम गंगर पतेये नमहा इस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करना, भक्ति भाव के साथ गंपती जी का पूजन करना, और स्री गिने सथा रुशेश का पार्ठ करना, विशेश का लियान कारी होगा, लिप्रासायन तूलारासी, आज कुटुम्ब परिवार का पुर्ण सहयोग प्राप्त होगा, धनधाने की प्रिद्धी होगी, अपनों का सहयोग से मन प्रसंद रहेगा, आज बानी में मधुर्ता रखेंगे, तो बहुत ही उन्नती को प्राप्त करेंगे, दिन आपका शुब है, अब सरका लाब उठा कर अपने कारियों को पूरा करें, आगे बढ़ें, ओम शुम शुक्राय नमह, इस मंतर का अधीक से अधीक जाप करना, सफेद रंग के बस्तों का दान करना, दुर्गा जी की भक्ती भाव के साथ पूजा करना, और दुर्गा कबच का पाठ करना विशेश कल्यान कारी होग अज देख रहा हो, महनत करके आज कारियों को पूरा करेंगे, उत्तम भोजन का आनंद आपको प्राप्त होगा, लोगों में काफी अच्छा प्रभाब रहेगा, बस्तरा भूसनों का लाब मिलेगा, तथा महनत का पूर्ण फल प्राप्त होगा, जमिनी विबाद से आपको छुटकारा मिलेगी, शत्रों को पर बिजय से मन प्रसंद रहेगा दिन आपका शुबह, ओम कुंग कुजाय नमह इस मंतर का अधीक से अधीक जाप करना, लाल रंग के बस्तुमों का दान करना, हनुमान जी का भक्ति भाव के साथ पूजन करना, और हनुमान चलिसा का तीस सचेतर हैं, सेहत का पूर्ण ध्यान रखें, तथा जो भी कारी करना है, बहुत ही सूजबुज के साथ करना है, दिन आपका भारी है, ओम बिरिंग ब्रिहस पताए नमह इस मंतर का अधीक से अधीक जाप करना, पीले रंग के बस्तुमों का दान करना, विश्नु पूस्त्र नाम स्तोत्र का पाठ करना, विशेश का लियान कारी होगा, कैप्रिकॉन साइन, मकर रासी, आज अनेक प्रकार के लाव को प्राप्त कर सकते हैं, घर में मांगलिक बातावरन का अनुभब करेंगे, और लोगों से मुलाकात में मन प्रसंद रहेगा, आगे विका का दान करना, स्रीराम जी और हनुमान जी का भगति भाव के साथ पूजन करना, सुंदर कान का पाठ करना, आपके लिए विशेश का लियान कारी होगा, एकवर सैन कुम्भरासी, आज आपका दिन सुब है, जो विकारी करना है, उसको करें, सरकारी छित्रों से भी लाव हो स का दान करना, स्रीराम जी और हनुमान जी का भगति भाव के साथ पूजन करना, सुंदर कान का पाठ करना, कल्यान कारी होगा, पैसे सैन मीर रासी, आज आपका भाग पूर्ण रूप से साथ देगा, रुके हुए कार भी पूरा होंगे, ने ने कारियों के अवसर को ने का अधिक से अधिक जाप करना, पीरे रह रहन के बस्तुम का दान करना, विश्टु भगवान का पूजन करना, और स्री विश्टुन सहस्तना में स्तोत्तर का पाठ करना, विशेश कल्यान कारी होगा, तो यह था आज का राशी फल, नमसकार करता हूं, फिर अगले बहुत बदनिवाद नमश्कार